पश्चिम बंगाल अन्य राज्यों की तुलना में एक बड़ी तटरेखा नहीं है, क्योंकि ये पूर्वी मिदनापुर और दक्षिण 24 परगना के जिलों में सिर्फ 210 किलोमीटर तक फैली है। लेकिन जलवायु परिवर्तन से प्रेरित बढ़ते समुद्र के स्तर के कारण पश्चिम बंगाल को maximum coastal erosion जैसी बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। रिसर्चर डॉक्टर अंजल प्रकाश के मुताबिक कोस्टल इरोजन का ये मुद्दा तट के किनारे रहने वाले समुदायों के लिए महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकता है और इसलिए ये बंगाल के इस क्षेत्र के बुनियादी ढांचे और अर्थव्यवस्था को प्रभावित कर रहा है। इससे पहले National Centre for Coastal Research द्वारा जारी रिपोर्ट में कहा गया कि पश्चिम बंगाल ने 1990 और 2016 के बीच सभी तटीय भारतीय राज्यों में तिरसठ प्रतिशत पर सबसे ज़्यादा तटीय कटाव दर्ज किया। इसके बाद पुडुचेरी में सत्तावन प्रतिशत, केरल में 45 प्रतिशत और तमिलनाडु में 41 प्रतिशत पर। ऐसे में समुद्र के स्तर में वृद्धि और तूफान जैसे नेचुरल फैक्टर्स और कई ह्यूमन मेड फैक्टर्स हैं जो अक्सर इस तरह के कोस्टल इरोजन का कारण बनते हैं।